बाबा गुरिंदर सिंह ढिल्लों जी से मिले आचार्य बालकृष्ण। बाबा जी से मुलाकात की तस्वीरें आचार्य बालकृष्ण ने सोशल मीडिया पर साझा की। बाबा जी से मुलाकात के बाद आचार्य बालकृष्ण के महत्वपूर्ण विचार, जिन्हें जानकर चौंक जाएंगे आप। पूरी खबर विस्तार से बताएंगे, बने रहे वीडियो के अंत तक। नमस्कार, आप सभी दर्शकों को राधा स्वामी जी। हाल ही में पतंजलि योगपीठ के अध्यक्ष और बाबा रामदेव के सहयोगी आचार्य बालकृष्ण ने अपने फेसबुक पोस्ट के माध्यम से बाबा गुरिंदर सिंह ढिल्लों जी से हुई एक विशेष मुलाकात की तस्वीरें शेयर करते हुए मुलाकात के विस्तृत विवरण का उल्लेख किया। उन्होंने लिखा, सेवा, सुमिरन, सत्संग से जीवन को निर्व्यसनी, सात्विक और सहज बनाने के अभियान में जिनकी अग्रणी भूमिका है, ऐसे सेवाभावी संत श्री गुरिंदर सिंह ढिल्लों जी महाराज RadhaSwamiSatsangBiyas सेवा प्रमुख से सहृदयतापूर्ण मुलाकात एवं समसामयिक विषयों पर चर्चा एवं विचार विनिमय किया। सनातन संतों की शक्ति सही वर्तमान है। ये सब कुछ आचार्य बालकृष्ण ने अपने फेसबुक पोस्ट में लिखा है। इस पोस्ट से यह स्पष्ट होता है कि बाबा जी का दृष्टिकोण और उनके सत्संग लोगों को न केवल आत्मिक शांति प्रदान करते हैं, बल्कि सेवा और परोपकार के महत्व को भी रेखांकित करते हैं। आचार्य बालकृष्ण बाबा रामदेव के करीबी सहयोगी और पतंजलि योगपीठ के अध्यक्ष हैं। उनका योगदान आयुर्वेद, योग और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अत्यधिक महत्वपूर्ण है। उन्होंने पतंजलि आयुर्वेद को एक वैश्विक पहचान दिलाने में अहम भूमिका निभाई है, जिससे भारतीय पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली को दुनिया भर में मान्यता मिली। बाबा गुरिंदर सिंह ढिल्लों जी की सरलता, करुणा, आध्यात्मिक मार्गदर्शन ने न केवल भारत में बल्कि विश्व भर में लाखों लोगों के जीवन को प्रकाशमय किया है। उनका संदेश लोगों को सेवा और सुमिरन के माध्यम से जीवन की सच्ची सार्थकता को पहचानने की प्रेरणा देता है। आचार्य बालकृष्ण ने बाबा जी से मिलकर उनके विचारों और दृष्टिकोण को और करीब से समझा और उनकी सेवा व सुमिरन के संदेश की सराहना की। इस मुलाकात ने यह सिद्ध किया कि बाबा जी की शिक्षाएं समाज के हर वर्ग को जोड़ने और आत्मिक शांति की दिशा में ले जाने का माध्यम बन रही हैं। ऐसे महान संत के आशीर्वाद और मार्गदर्शन से न केवल उनके अनुयायी बल्कि समाज के अन्य महत्वपूर्ण लोग भी लाभान्वित हो रहे हैं। आज की है पूरी खबर आपको कैसी लगी, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, एक बार फिर से लौटेंगे एक नई अपडेट के साथ।